नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की नोबेल टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है नोबेल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए? और नोबेल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं? और यह भी डिसकस करेंगे की नोबेल टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए? नोबेल एक ग्रैंड नेम है, नोबेल टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन निमसुलाइड सो एमजी होता है, नोबेल टैबलेट का उपयोग शरीर में दर्थ होने पर और सूजन को कम करने के लिए नोबेल टैबलेट का उपयोग किया जाता है, यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वजह से सूजन आ गई है तो नोबेल टैबलेट दर्ध के साथ सूजन को भी कम करती है नोबेल टैबलेट का उपयोग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वशरीर के जोडों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडीशन्स में नोबेल का उपयोग किया जाता है। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में नोबेल टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। और लिवर इंजाइम बन सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में नोबेल टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकते हैं। और शरील में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक या बार-बार नोबेल टैबलेट का सेवन करने क वजह से पेट में ब्लीडिंग होने का दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की नोबेल टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है नोबेल टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेकमेंडेड होता है आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डौक्टर नोबेल 100 mg टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सला देते हैं कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है अब हम डिसकस करेंगे कि नोबेल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए लगातार 10 दिन से अधिक नोबेल टैबलेट को नहीं लेना चाहिए और 12 साल से कम उम्र के बच्चों को नोबेल टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना नोबेल टैबलेट को नहीं लेना चाहिए नोबेल टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि नोबेल टैबलेट के साथ शराब का सेवन करने की वज़ह से पेट म ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है नोबेल टैबलेट मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुचा सकती है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं के लिए नोबेल टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी नोबेल टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नोबेल टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका नोबेल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं